आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में और आज हम लोग बात करने वाले हैं पसीने की बदबू से कैसे छुटकारा पाएँ। बॉडी से पसीने की बदबू आना एक सामान्य बात है। शरीर से निकलने वाला पसीना हमें ठंडा रखने में मदद करता है। पसीने में मौजूद बैक्टीरिया गंध पैदा करता है और जैसे जैसे गर्मी का मौसम आने लगता है, यह समस्या कुछ लोगों के लिए शर्मिंदगी का कारण बन जाता है। ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है। वीडियो बहुत ही शॉर्ट में मैंने बताई है, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से शुक्रिया। पहला है कोकोनट ऑयल, यानी कि नारियल का तेल। कोकोनट वर्जिन ऑयल शरीर से बदबू हटाने में असरदार होता है। इसमें लॉरिक एसिड पाया जाता है जो पसीना पैदा करने वाले बैक्टीरिया को ख़त्म करता है। रात को सोने से पहले शरीर के उन हिस्सों पर नारियल तेल लगाकर हल्की मसाज करें जहां से दुर्गंध आती है। दूसरा है टी ट्री ऑयल। एक प्राकृतिक एंटीसेप्टिक है जो स्किन पर मौजूद बैक्टीरिया को दूर करके दुर्गंध पैदा करने से रोकता है। दो चम्मच पानी में टी ट्री ऑयल की दो बूंद मिलाकर अपने अंडर आर्म्स और अन्य क्षेत्रों पर लगाएं। असरदार रिजल्ट पाने के लिए ऐसा रोज करें। तीसरा है टमाटर का रस। टमाटर का एसिडिक नेचर स्किन पर मौजूद बैक्टीरिया को मारता है और ज़्यादा पसीना आने से रोकता है। एक बाल्टी गर्म पानी में दो कप टमाटर का रस डालकर उसे अपने शरीर पर उन हिस्सों को धोएं जहां ज़्यादा पसीना आता है। ऐसा कम से कम हफ्ते में तीन से चार बार ज़रूर करें। चौथा है नींबू का रस। नींबू की अम्लीय प्रकृति हमारे शरीर के पीएच को कम करती है, जिससे बैक्टीरिया का हमारी त्वचा पर टिकना मुश्किल हो जाता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए नींबू को दो हिस्से में काटें और सीधे अपने अंडरआर्म्स पर रगड़ें। इसे पूरी तरह सूखने दें और फिर गुनगुने पानी से धो लें। अगर आपकी स्किन संवेदनशील है तो इसे पानी की कुछ बूंदों के साथ मिक्स करके लगा सकते हैं। ऐसा आपको दिन में रोज करना है। पांचवा है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा का इस्तेमाल न सिर्फ केक बनाने में बल्कि पसीने की बदबू को भी दूर करने में किया जा सकता है। इस प्रयोग के लिए एक चम्मच बेकिंग सोडा को ताज़े नींबू के रस में मिलाकर पसीने वाली जगह पर लगाएं। फिर जब यह सूख जाए तब आप नहा लें। ऐसा करने से आपके शरीर से बदबू आनी बंद हो जाएगी। और कुछ प्रो टिप्स मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि रोज़ाना नहाना है आपको। शरीर की बदबू दूर करने के लिए ग्रीन सप्लीमेंट लें, जैसे कि क्लोरोफिल या फिर वीट ग्रास। तीसरा है कॉटन के कपड़े पहने ताकि आपकी त्वचा खुलकर सांस ले सके। चौथा है कम मसालेदार भोजन खाएं। और पांचवा है मेथी दाने और ग्रीन टी के सेवन से अपने शरीर को नियमित रूप से डिटॉक्सीफाई करें।